नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं Kisan Tak. बात करें उत्तर प्रदेश के मौसम का तो यहाँ बर्फीली हवाओं ने लोगों का जीना बेहाल कर रखा है। बर्फीली हवाओं के चलते ठंड एक बार फिर से बढ़ चुकी है। शीतलहर के प्रकोप के चलते पूरे उत्तर प्रदेश का जनजीवन अस्त व्यस्त है, जिसे देखते हुए सरकार ने भी स्कूलों की छुट्टियों को बढ़ाकर 20 जनवरी तक कर दिया है। 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है और इस दौरान देखा जाए तो पूरे देश भर से श्रद्धालु और विशिष्ट अतिथि भी अयोध्या पहुँच रहे हैं। लेकिन बात किया जाए तो इन ठंड से उनका भी हाल ठीक नहीं है। उत्तर प्रदेश में अभी देखा जाए तो अगले पाँच दिनों तक मौसम ऐसा ही रहने वाला है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 23 जनवरी तक मौसम में किसी भी तरीके की सुधार होने की गुंजाइश नहीं है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ का असर कम हुआ है, लेकिन वहीं जो साइबेरियन वेव है, जिसके चलते बर्फीली हवाएँ चल रही हैं, उसका असर बढ़ा है। हालाँकि उत्तर प्रदेश के पूर्वी हिस्से में कई जिलों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में थोड़ी सी बढ़ोतरी जरूर हुई है। एक दो डिग्री बढ़ोतरी होने से यहाँ पर लोगों ने कुछ राहत जरूर महसूस की है, लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों का हाल बुरा है। यहाँ पर हाड़ कपा देने वाली ठंड पड़ रही है। मुजफ्फरनगर प्रदेश का सबसे ठंडा जिला दर्ज किया गया है। वहीं अगर बात किया जाए तो मेरठ, सहारनपुर, बिजनौर, रामपुर इलाके में शीतलहर चल रही है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले 24 घंटे के दौरान पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में घना कोहरा छाया रहेगा। बारिश का कोई अलर्ट नहीं है। मौसम शुक्रवार को शुष्क बना रहेगा। वहीं अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में धूप जरूर निकल रही है, लेकिन धूप भी ठंड को कम करने में बेअसर साबित हो रही है। धर्मेंद्र सिंह, Kisan Tak, लखनऊ।